अरे आज ये मैसेज पूरे हिंदुस्तान में जाने दो कि कोई आदमी केरल में शूटिंग करता होगा, उसको भी लगना चाहिए, जाओ मुंबई में और शूटिंग करो, वहां के वर्कर बहुत प्यारे हैं। ये मैसेज हम पूरे हिंदुस्तान में देंगे। और यहाँ के प्रोड्यूसर्स होंगे, जो भी होंगे, उनको लगना चाहिए कि मैं बाहर जो पैसे देता हूं, मेरे यहाँ के मजदूरों को थोड़े से ज्यादा पैसे दे दूं। महंगाई में आजकल घर चलाना बड़ा मुश्किल हो गया है। क्या नहीं मिला? आ? अभी मेरा कद छोटा है, नीचे मत देखना, पेट बड़ा है। मैं डायस मेरे लिए कंफर्टेबल ये है कि मेरा पेट दिख नहीं पाता। वैसे भी कोई भी नेता का आप देखो तो उसका ये जो मध्य प्रदेश है यह हमेशा बड़ा होता है। इसके लिए तुम्हारे में से कोई डायरेक्टर हो, प्रोड्यूसर हो, तो उससे केवल इतनी विनती है, मुझे यहां तक देखो, इसके नीचे माफ कर देना। और ये मेरी गलती नहीं है, मेरे बीवी ने एक बार कहा, जिस दिन तुम्हारा वजन कम हो जाएगा तुमको छोड़ के चली जाऊंगी। मैंने मेरे बीवी से कहा, मैं तुझसे प्यार करता हूं, चाहे आज अस्सी है कल नब्बे होगा, भविष्य में सौ भी हो जाए चिंता नहीं, वजन बढ़ता रहेगा, तू घर में ही रहे। कद छोटा जरूर है, पर छोटे से छोटे आदमी को न्याय दिलाने के लिए राम कदम सक्षम जरूर है। इसी विश्वास के साथ मैं जब तक हूं किसी भी प्रकार का गलत काम मैं इंडस्ट्री में होने नहीं दूंगा। अब आया हूं धीरे धीरे समझ करके ये सारे अलग अलग लोगों से, फेडरेशन से, सारे यूनियन से मिल करके, क्योंकि वो भी अपने ही भाई है, सभी लोगों से मिल करके जो भी आपसी अच्छा हल निकालने का मैं निश्चित तौर पे आपकी सबके आशीर्वाद से प्रयास करूंगा। इतना ही यहाँ पे बोलता हूँ। बाकी अभी एक टीवी चैनल पे लाइव डिबेट के लिए जाना है, इसके लिए मैं निकल जाऊँ तो ये मत बोलना आया थोड़ा बोला और देखो निकल गया। तो इसी के साथ बहुत बहुत सभी को धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। और <clears throat> जाते समय जो भी अगल बगल में अपनी बॉटल्स पड़ी है, ये हमको मोदी जी ने सीख दी है, वो बॉटल्स खुद ही अपन कचरे के डब्बे में खुद डालें तो एक अच्छा संस्कार जाएगा।
मैं दाद।
यहाँ पे जो भी पत्रकार बैठे हैं उनको भी पता चलेगा कि फिल्म लाइन में काम करने वाले लोग स्वच्छता के प्रेमी हैं। ये एक संदेश पूरे भारतवर्ष को जाए, इसी सद्भावना के साथ। बहुत।